शुरू करने से पहले आप ये चीज़ सुनिए। मुझे मेरा बचपन बहुत पसंद था। मैं हंसती खेलती घर से थी, पर उस दिन सब कुछ बदल गया। ऐसा लगा जैसे काले बादल मेरे जीवन में परमानेंट हो गए हो। ना मैं किसी को बता पाई, ना किसी से कुछ कह पाई, सिर्फ शर्म और डर की वजह से। जब तक बात मुझे समझ में आई तब तक बहुत देर हो चुकी थी, मैं बड़ी हो चुकी थी। मैं ऐसा चाहती हूँ कि ये दोबारा किसी बच्चे के साथ ना हो। एक चीज़ और सुनिए, वो मुझे बेल्ट से मारता था, मुझे दरवाजे में बंद रखता था। मुझे कुछ नहीं समझ में आया कि मेरे साथ क्या हो रहा था। ये जो दो बात मैंने आपको बताई है मेरी अपनी नहीं है, किसी के बोले हुए शब्द हैं, ऐसे लोगों के जिनके बचपन में sexual abuse हुआ है और आज वो बड़े हो चुके हैं। मैं आपको डेटा से बोर नहीं करूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस पूरे वीडियो का हिंदी और इंग्लिश में ट्रांसलेशन है along with the data supporting it. But उस डेटा से एक चीज़ तो बहुत क्लियर है, हिंदुस्तान में हर दो में से एक बच्चे के साथ sexual abuse होता है। वो बच्चा जब बड़ा हो जाता है तो वो trauma उसके साथ ज़िंदगी भर के लिए रह जाता है। आज हम इसी विषय में बात करेंगे, long term psychological effects of childhood sexual trauma in adulthood. इस वीडियो में हम चार पांच सवालों पर गौर करेंगे। सबसे पहला, childhood sexual abuse के long-term psychological effects क्या हैं अडल्टहुड पे। CSA childhood sexual abuse होता क्या है, इसमें ग्रूमिंग एक टर्म है, एक शब्द है, ये चीज़ क्या होती है। अगर कोई बच्चा जो 18 साल से कम का है आपसे डिस्क्लोज करे तो एज अ पेरेंट आपको कैसे रिस्पॉन्ड करना चाहिए। अगर अडल्ट ने आपको डिस्क्लोज किया है तो एज अ पेरेंट या फिर केयरर आपको कैसे उस चीज़ को एड्रेस करना चाहिए। आप सेक्स education कैसे दे सकते हो या फिर क्यों ज़रूरी है। तो लास्ट में इस trauma से आप कैसे डील कर सकते हो, हम इस क्वेश्चन पे बात करेंगे। तो माधुरी नमस्कार, वेलकम बैक अगेन.
नमस्कार।
आज हम फिर से किसी विषय में साथ बैठ के बातचीत करेंगे, एक नॉर्मल इंडियन फैमिली का पर्सपेक्टिव जानेंगे।
हुँ। हुँ।
इस विषय में बात होती तो है नहीं, रिसर्च होती है, स्टडी होती है, एक्सपर्ट्स बोलते हैं, अच्छा बोलते हैं, अच्छी सलाह देते हैं, बट उनसे रेजोनेट नहीं हो पाता क्योंकि एक नॉर्मल बातचीत कोई करता नहीं है कि इस चीज़ से कैसे डील करा जाए।
हुँ।
ये Underreported भी इसलिए जाता है। तो आपका इस विषय में क्या ख्याल है?
देखिए यश, ये बात ज- अ, सही है कि इसके बारे में कोई बातचीत नहीं करता है। इसका कारण ये है कि एक समाज में हम लोग रहते हैं, जो एक फैमिली सोचती है, एक माँ-बाप जो सोचते हैं, एक समाज में रहते हैं, उनको ये लगता है कि अगर मेरे बच्चे का कोई भी केस सामने आ जाता है, चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो, तो उसका आगे क्या फ्यूचर होगा, लोग क्या कहेंगे।
हम्म। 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 हाँ, इसी वजह से Underreported जाती हैं ये चीज़ें।
हाँ, कि अगर हमारी बदनामी होगी, ये नहीं सोचते हैं कि इसमें बच्चे की क्या गलती।
हम्म। हम्म।
अगर किसी बच्चे के साथ 5 साल में हुआ कोई केस, या 8 साल में कोई हुआ, या 12 साल में हुआ, उसमें बच्चे का क्या?
हम्म। हम्म। मालूदी, छः महीने के बच्चे तक की बात सुनी हुई है मैंने।
बिल्कुल, बिल्कुल।
मैंने क्या, आपने भी सुनी होगी।
हाँ।
छः महीने के बच्चे को भी नहीं बख्शते हैं लोग अगर जिसे करना होता है।
बिल्कुल, जी।
जी।
तो इसलिए वो उसमें बच्चे को क्यों दोषी मानते हैं, उनको क्यों लगता है कि हमारा अगर हम ये बात अगर सबके सामने आ जाएगी तो हमारे बच्चा बदनाम हो जाएगा या हम लोग बदनाम हो जाएंगे या बच्चे का आगे फ्यूचर ख़राब हो जाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
इसी कारण ये होता है कि जो ये सारी चीज़ें नहीं रिपोर्ट होती हैं और ये जी जी।
हम्म। और ये ये तो एक डर की बात होगी, मतलब डर के सामने आप घुटने टेक देते हो सोसाइटी के प्रेशर में, बेइज्जती, समाज में क्या इज्जत रह जाएगी, बाई चांस किसी फीमेल के साथ होता है तो उसके शादी के प्रॉस्पेक्ट्स आगे के, तो ये सब तो डर की बात हो जाती है।
जी। हम्म, जी। वो आगे बिल्कुल बिल्कुल।
इस डर से आपको घुटने टेकने नहीं चाहिए।
हाँ। बिल्कुल।
तो मालूदी, मेरा पहला सवाल ये था कि childhood sexual abuse के लॉन्ग टर्म साइकोलॉजिकल क्या इफेक्ट्स रह जाते हैं किसी अडल्ट पे?
जी। हम्म। बिल्कुल। इस पे यह है कि यश, जो मैं बताना चाहूँगी कि अगर किसी बच्चे का अपना जो बचपन में कोई इस तरह का केस हुआ होता है या उस पर sexual abuse हुआ होता है, तो उस समय तो बच्चा कुछ नहीं, छोटा होता है, कुछ नहीं बोल पाता, लेकिन उसकी जो छवि होती है, उसकी जो मेमोरी होती है, वो उसके दिमाग में रह जाती है और रह जाती, वही पनपती रहती, पनपती रहती और आगे तक हो सकता है कि उस बच्चे के साथ लग, लगातार ही sexual abuse हो रहा होगा, किसी उसी के अपने के साथ, जो उसकी फैमिली का कोई मेंबर हो उसके साथ हो रहा है, तो वो वो चीज़ें उसके दिमाग में रह जाती हैं।
हम्म। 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 हाँ। हम्म। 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 हम्म।
ठीक है?
हाँ, ये बात सही है कि अगर कोई फैमिली में कर रहा है तो कभी उसने एक बच्चे के साथ किया है तो ऐसा तो हो नहीं सकता कि वो दूसरे के साथ ना करे।
जी।
जब तक पकड़ा नहीं जाएगा तब तक तो करता रहेगा।
बिल्कुल। हाँ, तो उस पर क्या होता है कि जब एडल्ट बच्चा हो जाता है तो उस पर कई चीज़ें उस पर असर करती हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे है, देखिए मेरे पास मेरे कुछ पॉइंट्स हैं, क्योंकि ये बहुत सेंसिटिव इशू है, तो उसमें कोई भी पॉइंट छूटना नहीं चाहिए जो एक रिसर्च करने के बाद सामने आया है।
हम्म। हाँ जी। हम्म। हम्म।
तो ये है
नहीं, सही बात है। और ये सारे जो पॉइंट्स हैं जो आज इस वीडियो में आपको पता चलेंगे, जो भी बातें हैं, उनका हिंदी और इंग्लिश में दोनों में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरा पूरा अनुवाद लिखा हुआ है।
हाँ,
आप वीडियो भी देख सकते हैं और आप पढ़ भी सकते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल है।
हाँ जी, बताएं।
अब जैसे कि जो हमने बताया आपको, सबसे पहले ये है कि जो बच्चा है जिसके साथ ऐसी घटना हुई होती है, वो एडल्ट हो जाता है, एक तो उसमें सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं रहता है, बिल्कुल लूज़ कर जाता है।
हम्म। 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 हाँ, हाँ। हम्म।
दूसरा होता है उसे लगता है कि शायद मैं अपराध हूँ, मैं अपराधी हूँ, जो मैं मेरे साथ ऐसा हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर यह कि उसको एक इस तरह की प्रवृत्ति आ जाती है कि किसी को हार्म पहुंचाना या खुद को हार्म पहुंचाना।
हम्म। हाँ, क्रिमिनल मेंटालिटी, गुस्से से क्रिमिनल मेंटालिटी का जन्म हो ही जाता है अक्सर।
हाँ, अपने को, हाँ, बिल्कुल। जब वो बिल्कुल जैसे वो लगता है कि वो किसी से कुछ नहीं कह पाता है और अंदर ही अंदर उसकी जो अंदर अंदर उसका एक उबार सा रहता है, उससे क्या होता है कि एक तनाव में रहता है हमेशा वो बच्चा, ठीक है ना, उसे थोड़ा खाने की अपना कोई होश रहता है ना, मैं क्या कर रहा हूँ ना कुछ भी, मतलब इस तरह की हरकतें।
हम्म। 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 हम्म।
वही लगता है कि मैं जैसे है कि आत्महत्या करने के उसमें कभी-कभी हो जाता है कि वो आत्महत्या के मूड में आ जाता है।
हाँ। हम्म। हम्म।
फिर उसके जो सेक्स सेक्सुअल इम्प्लीकेशंस हैं, जो डिफ़िकल्टीज़ हैं वो रहती ही रहती हैं।
हम्म। हम्म। ये तो ये तो एक बहुत बड़ा कारण बन जाता है आगे चल के कि आप किसी रिश्ते में खुशी नहीं हो पा रहे हो, क्योंकि एक तो आपका अपना डर, दूसरा वो जो डिफ़िकल्टीज हैं जिनकी आप बात कर रहे हो।
बिल्कुल। हाँ, बिल्कुल। अभी अगर कोई किसी के साथ उसका परमानेंट एक रिलेशनशिप है या आगे बढ़ने वाला है, तो उसमें भी एक कॉम्प्लिकेशंस तो आती हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो उससे होता है कभी-कभी सेपरेशन और ऐसे बहुत सारी बातें होती हैं, वो सब आती होती रहती हैं।
हम्म। हम्म।
जिसके साथ इस तरह की घटना हुई होती है वो शराब पीने लगता है, वो ड्रग की तरफ चला जाता है, वो सब।
हम्म। हम्म। नहीं, आपने सही बोला, एक अल्कोहल और सब्सटेंस अब्यूज़ की भी दिक्कत आती है। हमने पहले वीडियो बनाया है सब्सटेंस अब्यूज़ पे, आप देख सकते हो, वो भी जा करके लिंक आ जाएगा। ये एक बहुत मेजर प्रॉब्लम हो जाती है क्योंकि फिर आप एस्केप रूट ढूँढने लग जाते हो।
बिल्कुल।
ये कहीं पर दुख है, रियलिटी आप नहीं मानते हो तो आप दूसरी डायरेक्शन में जाते हो, और अक्सर ये होता है शराब या अलग-अलग टाइप के ड्रग्स हो जाते हैं।
हुँ। बिल्कुल, जी।
हाँ, ये कुछ पॉइंट्स हैं जो ध्यान में रखने वाली बात है कि ये trauma में कन्वर्ट हो जाता है, सुसाइडल हो जाता है, ptsd हो जाता है, ये पोस्ट ट्रॉमेटिक सिंड्रोम होता है, इसमें सेक्सुअल डिफ़िकल्टीज, लास्टिंग रिलेशनशिप्स नहीं बना पाते हैं, आइडेंटिटी का डिफ़िकल्टी आ जाती है, रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स आती हैं, पेरेंटिंग डिफ़िकल्टीज आती हैं।
हुँ। हुँ। बिल्कुल। हुँ। हुँ। हाँ, हाँ, ये बहुत बड़ी बात है। जी, जी, जी।
ये ये जो आपने मुझे अपने पॉइंट्स लिख के दिए हैं इसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पेरेंटिंग डिफ़िकल्टीज बहुत ज़्यादा हो कि आप बच्चे बचपने में हुआ, आप बड़े हुए, वो बैगेज लेके आप आगे चले हो, आपकी गलती नहीं थी फिर भी बैगेज तो वो आप ही का बन जाता है।
हुँ। बिल्कुल। बिल्कुल।
आप फिर माँ बाप बनते हो, वो चीज़ का इम्प्लीकेशन फिर आप अपने आने वाले बच्चों में भी आता है, वो चीज़ वहाँ पर भी फ़र्क बनाती है।
हुँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
हमने सब्सटेंस अब्यूज़ बताया बताया, फिर आपने वायलेंट बिहेवियर बताया, अग्रेस अग्रेसिव होना और मतलब बिल्कुल ही एकदम गुस्सा कहीं का कहीं निकलना, वो होता ही है।
जी। हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल, ये तो होता ही है कि आपको अगर आपके अंदर का वो चीज़ बाहर नहीं निकाल पाती जो आप कहना चाहते हो और नहीं भी कहना चाहते हो, तो वो अंदर-अंदर उसका मंथन होता रहता है, मंथन होता रहता है, तो फिर क्या होता है कहीं न कहीं वो अ, निकलता है।
जी। हम्म। हम्म। सही बात है। हाँ जी। कहीं तो निकलेगा, कहीं तो निकलेगा।
उससे कि कि फैमिली पे भी असर पड़ता है बहुत ज़्यादा, फैमिली पे असर पड़ता है।
जी, सही बात है, सही बात है।
जी।
तो मालूम ये तो बात हुई लॉन्ग टर्म psychological effects की।
जी।
ये आपने बहुत अच्छा किया कि आप इन- बहुत सेंसिटिव टॉपिक है तो आप उस चीज़ को आपने लिख के लाए हो, आपने लिख के रखा है अपने पास।
हुँ। हुँ।
यही चीज़ हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी अपने व्यूअर्स को दे देंगे, वो भी पढ़ पाएंगे इसे।
हुँ। जी, जी।
अब बात आती है कि चाइल्ड sexual abuse एक्चुअल में होता क्या है।
हुँ।
ये चीज़ भी समझनी बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल।
सिर्फ सेक्स करना या यौन संबंध बनाना ही अब्यूज़ नहीं होता, sexual abuse नहीं होता। दूसरा, ये कहाँ से चालू होता है जिसे हम ग्रूमिंग कह रहे थे, इस पे आप थोड़ा लाइट डालेंगे?
हुँ। अ, चाइल्ड sexual abuse की जो बात हम कह रहे हैं वो सिर्फ वही नहीं, जैसे आप कह रहे हो कि सिर्फ सेक्सुअली का ही इसको नहीं मानते हैं, लेकिन ये कि जैसे कभी कोई भी एडल्ट किसी नाबालिग माइनर पे ज़बरदस्ती का दबाव डालता है अपने सेक्सुअल रिलेशन को बनाने के लिए, या उसको टच करता है उसके जो प्राइवेट पार्ट्स होते हैं, या उसके सामने उस तरह की जो नंगी नंगी फ़ोटोएँ सामने दिखाता है, हाँ, ताकि वो उससे बच्चा देखे।
हम्म। हम्म। सही बात है। हम्म। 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 पोर्नोग्राफिक। हम्म। हम्म।
फिर या फिर ये है कि बच्चे को बिल्कुल ही कपड़े उतार दे, है ना, और बच्चे को ऐसी चीज़ें करने के लिए मजबूर कर दे।
हम्म।
जैसे बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो वो चाहता है कि या अपने अपने पार्ट्स को छूने दे उसे, बहुत सर हाँ, तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें होती हैं।
हम्म। हाँ, वो होता है बच्चा तो हाँ। हम्म।
बच्चे की फ़ोटो अगर उसको पूरी उसकी एक यौन शोषण जब आप करते हो तो उसकी पूरी फ़ोटो फोटोग्राफ आप बना के रखते हो, या वीडियो के सामने एक वीडियो बनाने के लिए बच्चे को प्रेरित करते हो कि तुम्हारी वीडियो बन रही है, तुम इस तरह का काम करो, ये करो, वो करो, मतलब ये सब sexual abuse में आता है।
हम्म। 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 हाँ, तो मत हाँ, तो मतलब सिर्फ सेक्स करना ही sexual abuse नहीं है, इमोशनल, फिजिकल, मेंटल जो भी तरीके से करना चाहता है वो इंसान, वो sexual abuse में आता है।
जी। हाँ। जी। जी। बिल्कुल, ये सब होता है, चाहे आप कपड़े पहने, बच्चा कपड़ा पहने उसके ऊपर भी आप उसको गलत तरीके से टच करना और ये करना, बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि आप बच्चे को किस तरह से आप
हम्म। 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 नहीं, आपने बहुत ही अच्छे से, बहुत ही सिंपली आपने बताया। इसकी डेफिनेशंस तो हर जगह हैं, आप इंटरनेट पे सर्च करोगे आपको सबकी आपको डेफिनेशंस मिल जाएगी, पर आपने एक एज अ नॉर्मल लेमैन इंसान की तरह जो समझाया है, बिल्कुल सही समझाया है।
जी। हम्म। जी।
खाली सेक्स करने को ही sexual abuse नहीं कहते हैं।
बिल्कुल, जी।
अब इसका दूसरा हिस्सा है ग्रूमिंग।
जी।
मान लो ये ग्रूमिंग क्या होता है?
जो भी व्यक्ति है, किसी को जैसे कोई माइनर है, अभी जो है उसको, हाँ, उसको कैसे रुझाता है, उसको कैसे विक्टिम, हाँ, उसको कैसे अपनी तरफ झुकाव बनाता है, तो उसके कोई तरीके होते हैं कि ग्रूमिंग करना मतलब उसके तरीके, हाँ, तरीके होते हैं कि उस बच्चे को जिसका जिसको उसे टारगेट कर रखा है, तो उसको पता चला टॉफ़ी दे दी, उसको उस खिलौने ला के दे दिए, उसे अपने साथ घुमाने ले गया, उसे पिक्चर दिखाने ले गया, उसे उसका, हाँ, उसको ऐसा फील कराए कि मैं तुम्हारा बहुत अच्छा दोस्त हूँ, अपने माँ बापों से भी ज़्यादा या अपने रिश्तेदारों से भी ज़्यादा मैं आपकी बहुत केयर करता हूँ, ताकि बच्चे को लगे कि ये शायद मैं मैं मेरे लिए बहुत अच्छा दोस्त है, या मैं, हाँ, मेरी केयर करता है तो ये आ, मेरे लिए बहुत अच्छा होगा बच्चे को।
हम्म। कोई अब्यूज़र है, उसको अब्यूज़र मानते हैं, एक्स मानते हैं उसे। हम्म। हम्म, विक्टिम को। हम्म। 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 ग्रूम करना, हाँ। हाँ। हम्म। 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 हम्म, मतलब उसका भरोसा जीतना। हम्म। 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 हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। देखिए, हम्म। देखिए, बच्चा तो बच्चा तो मासूम इंसान होता है, ठीक है, उसके लिए तो ब्लैक एंड वाइट ही होता है एक हद तक।
हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
कोई टॉफ़ी दे रहा है तो खुश हो जाता है, खिलौने से खुश हो जाता है।
हम्म। बिल्कुल।
तो वो ग्रूमिंग का मतलब फिर यही हुआ कि दूसरे को, बच्चे को जिसको टारगेट उसने करा हुआ है, उसको अपना फेवरेट बनाना, मतलब उसके लिए खुद को फेवरेट बनाना।
हाँ। बी। फेवरेट बना। हाँ, ये बच्चे के थोड़ा सा अगर बड़ा भी बच्चा हो तो उसको उसी तरह के उसके लिए अपनाता है, उसके उसको।
हम्म। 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 नहीं, ये सही बात है, क्योंकि ऐसा तो होता नहीं है कि आप बस जाकर के टारगेट कर दिया आपने, आपने तुरंत कर दिया।
हाँ। हम्म।
बहुत समय लगेगा किसी ऐसी हरकत करने के लिए, तो इसके लिए शायद यही ग्रूमिंग होती है।
बिल्कुल। हाँ। इवन उसके इवन तो उसको वो उसमें काफ़ी समय तो लगेगा।
हम्म।
इसके साथ साथ उसके जो फैमिली के मेंबर, उसके माँ बाप हो गए, उसके जो क्लोज रिलेटिव्स हो गए, उनके साथ उनके साथ भी वो एक बिल्कुल अपना एक विश्वास जैसे होता है ना कि मैं बहुत विश्वास पात्र हूँ, मैं उसके माँ बापों को ये शो करता है कि मैं बहुत विश्वास का पात्र हूँ आपके लिए और आपके बच्चे के लिए मैं बहुत अच्छी तरह से देख रेख कर सकता हूँ।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
कभी उसको स्कूल छोड़ दिया, कभी वो उसको बहुत अच्छी तरह से देखा, ट्रीट करा, तो माँ बापों को भी लगता है ये तो अपने ही रिश्तेदार है या कुछ है जो भी है, हाँ, तो क्यों इस तरह की गलत हरकत कर, ये ये सोच में ही नहीं रहती है माँ बापों की ना।
हम्म। हम्म। दोस्त है, रिश्तेदार है या जो भी है। हम्म। मैं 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 यहाँ पे एक चीज़ क्लियर करना चाहूँगा। आज हम बात कर रहे हैं नॉर्मल इंडियन हाउस होल्ड की, बाहर भी होता है, जैसे हम अक्सर सुनते रहते हैं कैब ड्राइवर हो गया या फलाना फलाना ऐसे टाइप की भी, पर हम मेजरली घर की बात कर रहे हैं।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
तो आप सही कह रहे हो, अगर ग्रूमिंग पे ही चेक लग जाए कि अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो, शायद आप आगे से थोड़े से ज़्यादा सतर्क हो जाओ।
हम्म। इसमें हम इसी में एक छोटा सा एक रियल किस्सा आपको बताना जा रहे हैं।
अच्छा।
आ, वो मेरी फैमिली का ही किसी बच्चे का है।
अच्छा।
तो वो जैसे ये ग्रूमिंग वाली बात करी तो वो बच्चे को बहुत अच्छा लगता था डांस करना।
हम्म। हम्म।
तो आ, मेरी दादी ने मतलब उसके लिए एक वो रख लिया, टीचर रखा।
हम्म।
वो टीचर थोड़ा पचास पचपन साल का रहा होगा और वो एक सेपरेट रूम था ऊपर, वो आराम से बंद करके वहाँ पर डांस उसको सिखाया करते थे।
हम्म। हम्म।
लेकिन दो तीन दिन तो बहुत अच्छा लगा, लेकिन बाद में उस बच्चा छः सात साल की बच्ची थी, वो वहाँ से कटने लगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
कारण क्या था पता चला, कभी चारपाई के नीचे छुप जाए जब वो टीचर आता था, या कहीं इधर उधर हो जाए।
हम्म।
तो वो टीचर क्या करता था, वो उसने कुछ कुछ गलत हरकतें, जैसे उसको पहले उसको शुरू शुरू में सिखाया कि कुछ फ़ोटो लाता था कि देखो तुम्हें डांस ऐसे डांस करना सिखाएंगे, कुछ एक्टर्स की फ़ोटो था, तो बच्चे खुश हो जाते हैं ना कि अरे मुझे ऐसा सिखाया जाएगा, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसको फिर उसी तरह से हाथ उसको पकड़ना, फिर ऐसे बनाना, तो वो उसको लगा है बच्ची को, छः सात साल की बच्ची थी कि वो शायद उसको लगा कि कुछ गलत टच और ये सब, और वो भागना शुरू हो गई।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब लेकिन वो टीचर, जब बच्ची ने ऐसी हरकतें करनी चाहिए तो वो टीचर ने फैमिली से कहा कि ये देखिए ये मन नहीं लगाती है डांस करने में, ये उल्टा उस बच्ची के खिलाफ उन्हें तो उससे बच्ची को डांस भी पीटी, लेकिन वो कह नहीं सकती थी।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन बच्ची ने एक दिन हिम्मत करके, हिम्मत करके क्या, अपने एक मेरी भाभी है उनसे कहा कि मुझे नहीं अच्छा लगता, मेरे जो टीचर हैं वो मुझे ऐसे वैसे छूते हैं और मुझे तो वो शायद समझे।
हम्म। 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 हम्म।
उन्होंने दूसरे ही दिन उसको चेक किया, दरवाज़ा बंद था, चेक किया, उन्हें लगा कि बच्ची सही कह रही है, तो उस टीचर को वहाँ से डांट डूट के मार पीट के भगाया गया।
हम्म। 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 पिटाई नहीं करी उसकी?
हाँ, मतलब पिटाई एक दो वो तो है ही है कि, लेकिन उस बच्चे ने, उस बच्ची को कुछ नहीं कहा गया।
हम्म।
वो लगा क्योंकि समझदार पेरेंट थे, समझदार वो थे, जिसकी वजह से बच्ची को नहीं कहा।
हम्म। हम्म।
अगर उस बच्ची की बात नहीं सुनते तो
नहीं, यहाँ पे फिर जो आप अपनी भाभी की बात कर रहे हो, देखिए घर में क्या होता है कि ग्रूमिंग कुछ चेक करने के ना कुछ और तरीके भी होते हैं।
हाँ।
आप एज अ पेरेंट या as a elder sister brother आप समझाते सिखाते हो, आपको समझ भी आता है।
हम्म।
यहाँ पे मेन रोल रहा आपकी भाभी का, उन्होंने सही टाइम पे उस चीज़ को आंक लिया।
हम्म। बिल्कुल। जी।
उनका उस चीज़ को आंकना ज़रूरी हो गया था।
जी।
वो भी तो कह सकती थी कि नहीं शायद ऐसी बच्चा है भागने के लिए कर रहा होगा, पर उन्होंने सही आंका और और यही चीज़ करने की भी ज़रूरत है।
हम्म। लेकिन हाँ, उनको पता था कि ये बच्चा डांस में बहुत इंटरेस्ट लेता था, शुरू से लेती थी, लेकिन अब कैसे कट रही है।
वही चीज़, हाँ। और अब लगा लीजिए इसी टॉपिक पे हम बात कर रहे हैं, अब आप अपने साथ की बात कर रहे हो तो अब उनकी भी उम्र होगी होगी साठ पैंसठ, अब सेम बात कर रहे हैं अडल्टहुड का trauma, वो चीज़ रिफ्लेक्ट कर रही होगी आने वाली जनरेशन पे।
हाँ। जी। जी।
मालूम आपकी भाभी ने जो किया उसके बाद हमारा दूसरा सवाल आता है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये।
हम्म। हम्म।
अगर कोई बच्चा 18 साल से कम उम्र का बच्चा, हिंदुस्तान में 42 परसेंट बयालीस परसेंट सिर्फ बच्चे हैं, मतलब हमारी आधी जनता अभी यंग है, कोई बच्चा आपसे डिस्क्लोज करे ऐसी बात तो आपको कैसे रिएक्ट करना चाहिए?
हम्म। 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 हम्म।
एक पेरेंट को, एक मदर को, एक फादर को, किसी बड़ी बहन, बड़े भाई, अपने घर में कोई खास आपका दोस्त, कैसे रिएक्ट करना चाहिए?
हम्म।
दूसरा, जब अडल्ट आपको डिस्क्लोज करे कि देखिए अक्सर क्या होता है बच्चा, इसीलिए हम आज इस टॉपिक पे बात कर रहे हैं क्योंकि ये अडल्टहुड में चली जाती हैं चीज़ें, तो जब एक अडल्ट आपको डिस्क्लोज करे तो as a carer, as a parent कैसे उस चीज़ पे रिएक्ट करना चाहिए या उस चीज़ पे कैसे रिस्पॉन्ड करना चाहिए?
हम्म। हम्म। हम्म।
रिएक्ट भी नहीं बोलूँगा मैं, रिस्पॉन्ड कैसे करना चाहिए?
देखिए, जहाँ तक आपकी चाइल्डहुड और एडल्ट की बात है, लगभग लगभग जो एक सेम ही अगर हम उसका आंसर आपको दें, मतलब आपके साथ अगर डिस्कस करते हैं, क्योंकि जो एडल्ट है वो कभी चाइल्डहुड में रहा होगा, उसी को लेके जब उसने अपनी बातें उस समय नहीं कही हैं तो आके वो जब एडल्ट है तब उस समय उसने डिस्क्लोज़ करी, ठीक है।
हम्म। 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 हम्म।
अब जो
हाँ नहीं ये सही बात है कि उस समय बच्चा तो वो बच्चा तो अंदर रह ही गया ना हमेशा के लिए।
हम्म, बिल्कुल।
इंसान ही बड़ा हो गया, उम्र बड़ी होगी, शरीर बड़ा हो गया, हाइट बड़ी होगी, पर वो बच्चा तो वहीं रह गया।
हम्म। बिल्कुल है। तो यह है कि अगर चाइल्डहुड की बात करें, इनकेस कभी उस समय बच्चा, जैसे आपने हमने पहले इसके पहले भी जो आपको कहानी बताई थी, उसमें बच्चे ने बता दिया हिम्मत करके, है ना।
हम्म। हाँ। हाँ। हम्म।
इसी तरह अगर बच्चा नहीं बताता, फिर एडल्ट आपसे इस बात को करता है, तो अगर बच्चा भी करता है तो आपको उस जो वो बात कह रहा है उसको बहुत शांति से सुनना पड़ेगा, ताकि ताकि ये बिल्कुल सुनना पड़ेगा, कोई भी रिएक्ट आपको नहीं करना पड़ेगा।
हम्म। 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 हाँ ये चीज़ है, आपको सुनना पहले पड़ेगा। हम्म। हम्म।
अरे तुम्हारी अगर, क्योंकि जब एडल्ट पर पहुंच गया, आपको क्या पता था कि आप वो अपने बचपन की बात बता रहा है या जैसे भी हुआ, वो आप तो सुनेंगे बड़े हो गया, अरे बड़े तो जब हो गया तो तुम्हें तो पता ही था कि ये सब होना है, तो ये बहुत लोग उसी को गलती मानते।
हम्म। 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 मतलब पहले से सोच के नहीं रखना अपना जवाब, आपको पहले सुनना पड़ेगा।
हाँ। हाँ। बढ़कर आपको सुनना पड़ेगा, फिर अ, उसके बाद उससे वो चीज़ें पूछनी, ऐसे नहीं डायरेक्ट नहीं पूछिए, लेकिन अगर वो बताना चाहता है।
हम्म। हम्म। डायरेक्ट से क्या मतलब? मतलब डायरेक्ट सवाल मत पूछो,
डायरेक्ट है कि डायरेक्ट सवाल का मतलब है कि अच्छा तुम्हारे साथ ऐसा कैसे हुआ था, आपका हाँ, नहीं है।
एकदम एक्सप्लिसिट मत पूछ लो। हम्म।
अगर ये है कि उसको घुमा फिरा के कैसे भी अगर वो बताना चाहे, अगर नहीं बताना चाहे तो आप उसको फ़ोर्स मत दीजिए, लेकिन आपको ये पता लग गया कि हाँ, इसके साथ कुछ ना कुछ कठिनाई हुई है और उसको ये विश्वास दिलाओ कि इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है, ठीक है?
हम्म। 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 हाँ जी, ये आपने बहुत सही कहा।
हाँ, इसे कोई गलती नहीं है क्योंकि अ, इसमें क्या तुम्हारी गलती, गलती तो उसकी है जो जिसने तुम्हारे साथ इस तरह की हरकतें करी हैं।
हम्म। हम्म।
और उससे क्या है कि अ, उसको एक सुरक्षित माहौल दीजिए और उससे कहो कि तुम सुरक्षित हो और तुम्हारी हम लोग हेल्प करने को तैयार हैं, अगर तुम चाहो तो उस चीज़ों को आप बता सकते हो।
हम्म। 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 हम्म।
अगर आपको ये लगता है कि आप किसी को कंप्लेन करना चाहो, किसी के पास अपनी रिपोर्ट हाँ, एक्सपायर उस पे पर करना चाहो या हाँ, या फिर आप उस व्यक्ति के खिलाफ अगर आप कंप्लेन पुलिस या किसी में भी करना चाहो, वो भी आप कर सकते हो।
हम्म। हाँ, एक्सपर्ट्स हैं, उनसे बात करें, डॉक्टर्स हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं, चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं। हम्म।
वो आपकी वो आपकी उसकी रिक्वायरमेंट है कि वो कैसे वो करेगा, उसमें हम आपके साथ हैं, जैसा भी।
वो करना ज़रूरी है। हम्म। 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 हम्म।
फिर दूसरा ये है कि जैसे अगर हम बचपन की बात करें, अगर उसमें अगर बच्चा कोई छोटा बच्चा है, वो जिस तरह से बयान करना चाहे तो आप एज़ इट इज़ उसके बयान को वैसे ही लिखो, ये नहीं कि अपनी बात को उसकी बात को तोड़-मरोड़ करके आप उसका डॉक्यूमेंटेशन करो, ऐसा नहीं।
हम्म। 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 हम्म।
उसकी ज हाँ, कि एग्स हाँ।
हाँ, ये ये आपने सही बोला, ये करना ज़रूरी है क्योंकि देखिए साइकोलॉजिस्ट आप अगर रिपोर्ट करते हो, मान लो बच्चे की बात पे आपने रिपोर्ट किया, तो बच्चे ने जैसे डिस्क्राइब किया है वो करना ज़रूरी है बिकॉज़ होगा क्या कि बाय चांस आप पुलिस स्टेशन गए या कोर्ट पे मामला गया तो चाइल्ड स्पेशलिस्ट या साइकोलॉजिस्ट को बुलाया जाएगा।
बिल्कुल। हुँ। हुँ।
वो उसने तो बच्चे को देखा नहीं है ना, क्योंकि देखिए बाय लॉ, लॉ भी नीचे मेंशन कर दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और चीज़ें भी उसके चीज़ें भी मेंशन कर दी जाएंगी, हम लोग कर देंगे कि कैस क्या क्या प्रोविजंस है, क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए। अगर साइकोलॉजिस्ट तो आपको देखेगा तो देखता नहीं है, तो वो तो उस बच्चे के शब्दों से ही बना पाएगा ना पिक्चर कि यार ये सही बोल रहा है, गलत बोल रहा है, या उसमें ऑथेंटिसिटी है या नहीं है।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
अगर तोड़ मरोड़ कर लोगे तो तो फिर भैया साइकोलॉजिस्ट भी नहीं बता पाएगा।
हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल। तो वो ज़रूरी है कि जै एज़ इट इज़ जैसे बच्चा बोलता है आपको वो करना पड़ेगा और बड़ों का भी एडल्ट का भी वो तो एडल्ट हो ही जाता है, फिर तो वो अपना हाँ, तो वो एडल्ट में आने के बाद वो जिस तरह से भी आपके साथ अ, कोऑपरेट करना चाहेगा या आपसे कोऑपरेशन की अ, उम्मीद करता है कि कैसे आप उसके साथ कोऑपरेट करें, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखनी पड़ेंगी।
हाँ जी, हाँ जी। हम्म। वो बच्चा तो बच्चा ही रह जाता है। हम्म। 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 हम्म।
और अ, ये विश्वास तो बिल्कुल दिलाना पड़ेगा कि आप अकेले नहीं हो, ठीक है?
हम्म। आप अकेले नहीं हो। हम्म।
हम आपके साथ हैं और आप जैसा कहोगे मतलब म जैसा का मतलब ये है कि आप उसकी सुरक्षा की बात जैसे भी आप सोचते हैं कि कैसे वो साथ हाँ, सहारा देने की, सपोर्ट देने की, वो आपको करना पड़ेगा।
हम्म। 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 साथ देने की, सहारा देने की, सपोर्ट करने की। हम्म। देखिए एक चीज़ है, एक एनालॉजी मैं यहाँ देना चाहूँगा। जब मैं एंथ्रोपोलॉजी पढ़ता था तो उसमें एंथ्रोपोलॉजिस्ट का सबसे मेन काम ये होता है समझना चीज़ें, दूसरे ट्राइब्स को समझना, दूसरी संस्कृतियों को समझना, हिस्ट्री को समझना।
हुँ।
उसमें जो हमारे मेंटर थे, हैं अभी, उन्होंने हमसे बोला था कि बेटा जब तक तुम दूसरे का ऐनक नहीं लगाओगे तब तक तुम बात नहीं समझोगे।
बिल्कुल।
आप अगर अपने ऐनक से चीज़ देखते रहोगे तो आप उतना ही देख पाओगे जितनी आपकी समझ है।
जी।
तो अगर आपको बच्चे को, बड़े को समझना है, और आपने जो पॉइंट्स बताए ना वो लमसम सेम है, सेम है, रहेगा तो बच्चा ही, जब तक इस trauma से निकलेगा नहीं वो रहेगा बच्चा, आगे नहीं बढ़ पाएगा।
सेम है, वही है, वो बच्चा है, ये एडल्ट है, वो बच्चा ही है, क्योंकि नहीं, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ।
तो अगर आपको समझना है तो मेरा एक पर्सनल सजेशन है, अपना ऐनक उतारो और दूसरे का, उस बच्चे का ऐनक पहनो, उस एडल्ट का ऐनक पहनो, तभी आप समझ पाओगे। तो मालूदी हमने साइकोलॉजिकल लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स पे बात कर ली, अब्यूज़ पे बात कर ली, ग्रूमिंग पे बात कर ली, हमने बात कर ली कि अगर कोई आपसे डिस्क्लोज करे तो कैसे उसको रिस्पॉन्ड करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और हम बहुत नॉर्मल हाउस होल्ड की बात कर रहे हैं, हम एक्सपर्ट्स की बात नहीं कर रहे, हम बहुत नॉर्मल हाउस होल्ड्स की बात कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब मुझे आप ये बताइए, ये मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, जानना, और मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि ये होना चाहिए।
हम्म।
सेक्स education, प्रिकॉशनरी education घर पे कैसे कोई पेरेंट, बड़ा भाई, बड़ी बहन, किस तरीके से आप अपने बच्चों को दे सको, अपने घर के छोटों को दे सको कि उनमें इतनी अंडरस्टैंडिंग आए कि सामने से आपको आगे बता सके।
हम्म। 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 हम्म।
स्कूल में करानी नहीं करानी सरकार का काम है, उसमें हमारा आपका कुछ ऐसा है नहीं। घर में कैसे ये चीज़ें हो सकती हैं?
देखिए यश, ये आप सही कह रहे हो कि सेक्स education देनी बहुत ज़रूरी है और इस पर भी लोग बात नहीं करते हैं।
हम्म।
माँ बाप खासकर मदर, ये नहीं अपने बच्चों से बात करती हैं कि उनको लगता है कि ये विषय ऐसा है, बच्चों से कैसे बात, है ना, हिचक होगी, कैसे अपने बच्चों से बात करें।
हम्म। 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 हिचक हिचक हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन आज के माहौल को देखे, खैर माहौल तो पहले भी वही था, लेकिन आजकल के माहौल को भी अगर हम देखते हुए ज़रूरी हो गया कि हम अपने बच्चों को सेक्स education दी जाए।
हम्म। हम्म।
अब ये भी अलग अलग एज के लिए अलग अलग होनी चाहिए।
हम्म।
अगर हम छोटे बच्चों की बात करें, आठ नौ साल तक के बच्चों के, छः सात आठ साल के बच्चों के बात करें, तो उसमें बच्चों को ये दिखाना होगा कि बेटा अगर आप किसी के साथ जाते हो, किसी के साथ खेलते हो, या कोई बड़ा आदमी के साथ आप जाते हो या ऐसे भी है, तो कुछ चीज़ें आपकी जो प्राइवेट होती हैं जिसको टच आप किसी को नहीं करने, जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल आपका जो चेस्ट है, चेस्ट को किसी को टच नहीं करने देना, आपके जांघों के बीच का जो स्पेस होता है उसमें भी किसी को टच नहीं करने देना, बैक में जो पीछे आप किसी को टच नहीं करने देना, दूसरा लिप्स में और कुछ लिप्स पे या होंठ पे वो आप नहीं करने देना।
हम्म। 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 और बहुत एक्सप्लिसिटली हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
उनको बच्चों को भी पता लग जाता है, अगर आप गलत तरीके से टच करते हो ना, तो बच्चा भी एकदम से झिझकता तो है ही है।
हम्म। हम्म।
तो लेकिन अगर उसको पता रहेगा कि ये चीज़ें गलत है, इसको नहीं है।
गलत है।
अब एक जैसे माँ है, माँ अगर उन्हीं चीज़ों को टच करती तो उसका एक गुड फील आता है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर कोई अनजान आदमी या कोई उसका दूसरे जानकार भी हो, अगर वो गलत तरीके से टच करता तो उसको फीलिंग एक बच्चे को इतना तो सेंस एकदम से आ ही जाता है।
नहीं, जानकारी क्यों ना हो। हम्म। हम्म।
तो वो चीज़ें बच्चों को आपको सिखानी पड़ेंगी।
हम्म।
और अगर किसी ने आपके साथ इस तरह की ज़बरदस्ती करी तो आप चिल्लाइए, आप हेल्प के लिए चिल्लाइए, वहाँ से भाग जाइए।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये छोटी मोटी मोटी चीज़ें हैं और जो कुछ नहीं कर सकते बच्चा इतना तो कर ही सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर
और जब कोई चिल्लाएगा तो सामने वाला इंसान ऑटोमेटिकली बैक फुट पे चला जाएगा।
हाँ, जी, जी।
हम्म।
अब जैसे अ, ये तो छोटे बच्चों की बात हो गई।
हम्म।
अब बड़े बच्चों में जैसे अ, 7 8-9 साल से लेकर अब बड़े बच्चों की जब उसमें फिज़िकल चेंजेज़ आने शुरू हो जाते हैं।
हम्म। जब आपकी प्यूबर्टी हिट करनी चालू होती है दस साल से बाद।
अ, हाँ, हो जाती है, तो उसमें काफ़ी परिवर्तन उसमें आता है, अपोज़िट सेक्स की तरफ आपका झुकाव होने लगता है, चरण हाँ, अट्रैक्शन होने लगता है तो हाँ, होते हैं।
हम्म। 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 अपोजिट हो चाहे सेम सेक्स हो, मतलब अट्रैक्शन होना चालू हो जाता है। हम्म, और सही कह रहे हो, बॉडी चेंजेस आते हैं, सब में बॉडी चेंजेस आते हैं। हम्म।
तो उस समय भी जैसे हम लोग आप एक समय ऐसा आता है कि जब माँ जब मदर फादर सब बच्चे एक साथ हम लोग अ, एक साथ हम लोग सोते हैं, वो करते हैं बच्चों को।
हम्म। हम्म।
फिर एक एज ऐसी हो जाती है सा हाँ, जब भाई-बहन साथ हैं, लेकिन जब एक एज एज आती है तो वहाँ पर मदर को थोड़ा-सा अपने लड़की को सिखाना पड़ेगा बेटा या लड़के को कि अब मदर के साथ आपको सोने की ज़रूरत नहीं है या आपको जैसे म बहन है, बहन से भी अपने फादर या अ, भाई के साथ अ, चाहे वो कैसे भी सिखाए कि नहीं अब अ, सेपरेट सोने की ज़रूरत है कि तुम लोग अब बड़े हो गए हो, तुम लोग का अब एक अपना अलग स्पेस होना चाहिए।
भाई बहन साथ साथ नहाते हैं जब छोटे होते हैं। हम्म। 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 हम्म।
इस तरह की बातें जो बच्चों को थोड़ा आपको आपके दिमाग में डालना चाहिए, है ना?
हम्म। हम्म। और और मेरे हिसाब से लड़कों को ज़्यादा अब ये समझाने की भी ज़रूरत है, बात करने की ज़रूरत है कि एक अगर घर में भाई बहन वाला रिश्ता है तो एक फीमेल में क्या चेंजेस आते हैं, क्योंकि प्यूबर्टी हिट होती है, बहुत मेंस्ट्रुअल साइकिल चालू होती है, बहुत चीज़ें होती हैं, तो आपको लड़के को भी समझाने की ज़रूरत है कि बेटा मेंटेन योर डिस्टेंस अभी, क्योंकि चेंजेस हैं अब, क्योंकि जब तक आप वो लाइन नहीं ड्रॉ करोगे तो वो आगे जाके भी नहीं होगी।
और हाँ। हुँ, जी, बिल्कुल, है ना? हाँ। हाँ। हाँ, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ। हुँ। हुँ।
और वो लाइन अगर कोई इंसान क्रॉस करता है उस ग्रूमिंग के टाइम पे, तो बच्चे को समझ होगी कि नहीं मना किया गया है।
हुँ, बिल्कुल। हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल। एक साथ बच्चे अ, जैसे नहाना-धोना बचपन में करते थे, अब थोड़ा बड़े हो गए तो ज़रूरी नहीं कि एक साथ सर कपड़े उतार के नहाएँ, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होती हैं।
जी जी जी। हम्म। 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 हम्म।
ये सब मदर को सिखाने वाली होती है कि आप कैसे अ, सिखाओ जब उनके जब पीरियड्स आते हैं तो कैसे उसको आप हैंडल करोगे, अ, जो मतलब मदर कैसे सिखाएगी उसको बच्चे को कि भई कैसे हैंडल करोगे, क्योंकि बच्ची को तो पता नहीं रहता है कि कैसे उसकी साफ़-सफ़ाई ये चीज़ें होती हैं और जब ये शुरू होता है तो फिर ये ड कैसे हाँ।
हम्म। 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 हम्म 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 हम्म। नहीं, ये चीज़ ये चीज़ें लड़कों को भी समझने की ज़रूरत है, ये सिर्फ लड़की तक ही लिमिटेड नहीं है।
नहीं, नहीं, ल ये लड़की के
मदर का मदर का जैसे आप कह रहे हो ना, मदर को समझाना चाहिए, ये सही कह रहे हो आप, और आप ये भी सही कह रहे हो कि दोनों को समझाना चाहिए कि लड़के को भी तो सेंसिटिव होना पड़ेगा इस मामले में।
हाँ। बिल्कुल, बिल्
अगर आप proper education, sex related education, precautionary ये ऑटोमेटिकली बन जाती है, आप दोगे तो ऑटोमेटिकली ना बाउंड्रीज क्रिएट होने लग जाती है।
हुँ। जी। हुँ। जी, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
मतलब मैं क्लियर करना चाहूँगा यहाँ पर इस चीज़ का ये मतलब नहीं है कि आप खेलना कूदना बंद करा दो, पर हर चीज़ की एक उम्र होती है।
हुँ।
और यहाँ पे एक चीज़ और मैं मेंशन करना चाहूँगा, आपसे पूछना भी चाहूँगा, ये सब करने के लिए आपको दोस्त बनना पड़ेगा बच्चों का, ये सब करने के लिए आपको दोस्त बनना पड़ेगा बच्चों का।
हुँ। बिल्क नहीं वो तो है ही है। ब देखिए, अभी जो बच्चे बहुत सारा इंटरनेट जिसमें अ, चीज़ें खोलते हैं, इंटरनेट को देखते हैं, है ना?
हम्म। हम्म। हाँ।
क्योंकि कभी-कभी हमने देखा माएँ भी कभी-कभी चेक कर लेती हैं कि बच्चा हमारा क्या देख रहा है।
हाँ। हाँ।
ये चार सारी चीज़ों की उनकी जानकारी धीरे-धीरे होती है, तो बच्चा उससे थोड़ा अपने को खोलता तो है ही है, तो वहीं पर अगर मदर या फ़ादर फ़ादर अगर ब अपने बेटे के साथ, मदर अपनी अ, बेटी के साथ या बेटी के साथ अगर वहाँ पर एक दोस्त वाला अ, रवैया रखना शुरू कर दे, उनसे क उसको बताए चीज़ों को और उनसे खुद भी चीज़ें पूछे, तो उसको लगेगा कि हाँ भई, मैं मदर को हर चीज़ बता अगर कोई भी अगर गलत स्टेप ब भी उठाते हैं बच्चे, तो मदर को अगर बताते हैं, तो वहीं पर चेक हो जाती है।
हम्म। सबको होती है। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म। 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 वहीं पर ही चेक। और आजकल जैसे आपने बात करी, इंटरनेट का ज़माना है, हर किसी के हाथ में फ़ोन है, सबके पास ग्लोबली हर चीज़ का एक्सेस है इंटरनेट की वजह से।
हुँ। हुँ।
तो आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि अगर आप बात नहीं करोगे तो बच्चे को पता नहीं है, सब पता है।
हाँ। लेकिन बच्चे के दिमाग में ये तो रहना चाहिए कि एटलीस्ट मेरी मदर जानती हैं ना और हाँ, ब बिल्कुल।
हाँ, अब बात कर सके बच्चा, आराम से बात कर सके पेरेंट्स के साथ। नहीं, आपने ये सही कहा।
जी।
मेन बात यह है कि आपको घर में सेक्स education देनी चाहिए, उसी से प्रिकॉशनरी education ऑटोमेटिकली आएगी और आप किसी तरह चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूसेस के इंसिडेंसेस को चेक कर पाओगे एटलीस्ट अपने हाउस होल्ड के अंदर।
बिल्कुल। हुँ। हुँ। हुँ।
तो मारुति, हमने सारी बातें करी, हमने सारा समझा, सारे क्वेश्चनों पे लाइट डाली, बहुत सिंपल शब्दों में हमने इस बारे में बात करी।
हुँ।
हमारे व्यूअर्स अभी तक अगर हमारे साथ हैं तो या तो आप में से किसी के साथ हुआ है, या आप कोशिश कर रहे हो इस trauma से उभरने की, या आप सस्पेक्ट करते हो कि किसी के साथ हो रहा है, या फिर जनरली आप इस चीज़ के बारे में और चीज़ जानना चाह रहे हो ताकि किसी को बता पाओ। तो मालूदी, अब हम बात करते हैं कि इस trauma से हम कैसे ओवरकम कर सकते हैं।
देखिए यश, सबसे बड़ी बात तो ये है कि अगर आपको उस अ, जो आपके साथ हुआ होता है, बचपन में हुआ है या बड़े में हुआ है, उससे आपको निकलना है तो आपको अपनी विल पावर को बहुत स्ट्रॉन्ग बनाना होगा कि आपको ये जताना हो मतलब आपको ये उससे उभरने के लिए आपको अपना मन बनाना होगा।
हम्म। हम्म।
सबसे बड़ी बात तो यह है कि आप उसका पॉजिटिव एटीट्यूड आपको लाना पड़ेगा कि मुझे इस trauma से निकाल निकलना है।
लाना पड़ेगा। भले ही इस चीज़ में कुछ पॉजिटिव नहीं होता है बट आपको पॉजिटिव एटीट्यूड लाना पड़ेगा।
हाँ, बिल्कुल लाना पड़ेगा कि ये मैं जो मेरे अंदर काफ़ी समय से चल रहा होता है कि कैसे मैं निकलूँ, कैसे मैं इससे बाहर आऊँ, तो उसके लिए तो सबसे बड़ी बात तो ये है कि आपको अपना एक मन बनाना होगा कि मैं इससे बाहर निकलूँ।
हम्म। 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 आपको डिसाइड करना होगा कि मुझे हील होना है।
डिसाइड होगा, तभी आपका कोई भी जो लोग जिससे आप हेल्प लेना चाहते हो, जो आपको मदद करना चाहते हो, वो आपकी मदद कर पाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
दूसरी बात यह है कि आप अपने बचपन में जाइए, जो आप याद करिए उस घटना को, बट जब तक आप घटना को याद नहीं करेंगे तो आपका पूरा ही, कहते हैं ना, पूरा ही चलचित्र आपके दिमाग में चलता चला जाएगा कि कैसी कैसी घटना हुई थी, कैसे कैसे मैं इसमें मेरे साथ हुआ।
हम्म। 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 हम्म।
आप
आप सही कह रहे हो, आपने जब डिसाइड कर लिया हील होने का तो दोबारा से सारी चीज़ें दिमाग में आएंगी और आपको हिम्मत बांध के उनको दोबारा से जीना पड़ेगा।
आएंगी, जीना है ना। फिर ये, फिर इसके बाद आप अपने दिमाग में ये चीज़ें मत लाइए कि ये सारी गलतियाँ मेरी हैं, है ना, आपकी कोई गलती नहीं उसमें।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपको ये लगेगा कि अगर मैं चुप्पी तोड़ता हूँ, मैं बताता हूँ तो लोग मुझसे कहेंगे तुम गलत हो या तुम्हारे जो साथ हुआ है वो तुम्हारी गलती है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये तो दिमाग से आपको निकालना पड़ेगा, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है।
हम्म। हम्म।
वो तो एक एक हुआ जो भी वारदात हुई है, जो भी तुम्हारे साथ हुई है उसमें।
हम्म। तो उसमें आपकी क्या गलती है? आपकी तो कोई गलती नहीं है ना, आप आप विक्टिम हो।
जी।
सीधी सीधी उसमें चीज़ों में, भाषा में आप विक्टिम हो, तो इसमें आपकी कोई गलती नहीं है कि कोई आपको ब्लेम करेगा।
जी जी, वो तो है, हाँ। और दूसरा ये कि आप किसको ये चीज़ बताएंगे, कौन से एक्शन लेंगे, ये आप डिसाइड करोगे।
हम्म। हम्म। जी।
उसके पीछे जो जिसको भी आप बताना चाह रहे हो वो सब आपके पीछे होंगे, लेकिन आपको डिसाइड करना पड़ेगा इस चीज़ को लेकर मैं क्या करूँगा।
हम्म। हम्म।
और जो जिस अगर वो आ, जिस व्यक्ति ने आपके साथ इस तरह की हरकतें करी हैं, अगर वो है ऑलरेडी, उसको कैसे हम लोगों के सामने लाएं।
हम्म। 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 हाँ, आपको अपना एक कॉन्फिडेंट बनाना पड़ेगा।
बिल्कुल।
आपको खुद डिसाइड करना पड़ेगा कि मैं इस इंसान को बता सकता हूँ या सकती हूँ ताकि ये मेरी सुने और मेरी हेल्प करे।
हाँ। हाँ।
अब आप अडल्ट हो, इतनी समझ आप रखते हो कि आपके कौन करीबी हैं, कौन नहीं है।
जी। ये ज़रूरी है कि जो वारदात आपके साथ हुई है वो फर्दर किसी और बच्चे के साथ ना हो, तो आपको इस बात को उभारना ही पड़ेगा और वो जो अब्यूज़र है, है ना, उसको सामने लाना ही पड़ेगा।
हम्म। ना हो। हम्म। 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 हाँ, आपको ये चीज़ देखनी पड़ेगी, चाहे वो आपके फैमिली मेम्बर हो, घर का करीबी हो, चाहे कोई भी हो। और ये तो बहुत घातक बात है कि वो आपके घर के आसपास लिंगर कर रहा है। आप जैसे और बच्चे जो अब आने वाले बच्चे उनके साथ भी हो सकता है, तो आपको उसको लाना पड़ेगा लाइट में। ये भूल जाओ कि कोई मेरी बात मानेगा या नहीं मानेगा। आप बोलो, आप सिर्फ बोलो, आप बताओ।
मानने वाला इंसान आंखों में आंखें डाल के सब देख लेता है, सब मान लेता है।
आपके अंदर का जो बच्चा था उसके साथ दुख मनाओ, उसके साथ रो कि भाई तुम्हारे साथ ऐसा हुआ, अब आगे ऐसा नहीं होगा, क्योंकि अपने को उस बच्चे के तक लाओ, अपने बच्चे जो, क्योंकि आप ही बच्चे थे, अब आप बड़े हो गए, उस बच्चे तक अपने को पहुंचाओ, उसके साथ आप रो, उससे, उसके साथ आप अपनी बातें करो।
हम्म, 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 हम्म। नहीं, ये सही बात है। जब तक आप रोगे नहीं ना, देखो रोने से क्या होता है, साइंटिफिकली प्रूवन है कि दिमाग हल्का होता है।
हाँ।
आप अपने अंदर का जो बच्चा है उसके साथ जब तक ग्रीफ नहीं शेयर करोगे तब तक उभर नहीं पाओगे, आप वहीं अटके रह जाओगे।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
और ये आपने जो पाँच छः चीज़ें बताई हैं ये बहुत जेनेरिक चीज़ें हैं, पर इसके लिए वही जो आपने सबसे पहले बोला कि विल पावर चाहिए होगी, विल पावर आपको लानी पड़ेगी, आपको चुप्पी तोड़नी पड़ेगी।
बिल्कुल।
तो मालूदी यहाँ पर ना मैं एक चीज़ और जोड़ना चाहूँगा, ये और मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, sexual abuse का नहीं बट गुस्से का, ब्लेम का मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है।
जी।
जब तक आप इतना बड़प्पन नहीं दिखाते हो कि आप दूसरे को माफ़ कर सको, तब तक आप आगे ज़िंदगी में नहीं बढ़ सकते हो। मैं ये नहीं कह रहा कि उसको माफ़ करो, जैसे मालूदी ने बताया आप उसको लाइट में लाओ, जो एक्शन हो सकता है लो। मार पिटाई तो मैं सजेस्ट नहीं करूँगा, बट इंसान हो, कुछ भी करो, कोई अच्छा काम तो है नहीं है,
ठीक है, उसके लिए कानून है, उसके लिए फिर
कानून है, सब है, कानून का रास्ता अपनाओ, बट जो पर्सनल एक्सपीरियंस है मैं बोल रहा हूँ, आपको उसको माफ़ करना पड़ेगा अपने लिए। देखो ऐसा होता है जब तक आप किसी चीज़ को एड्रेस नहीं करते हो, और अक्सर जब तक किसी चीज़ को आप लेट गो नहीं करते हो, माफ़ी का मतलब ये नहीं है कि उसको आपने छोड़ दिया, आप जब तक उस चीज़ को लेट गो नहीं करते हो तब तक आपके दिमाग में रहती है और आप हमेशा वहीं के वहीं अटके रह जाते हो, आप अपने जीवन में आगे नहीं बढ़ पाते हो। आप उसको लाइट में लाने के बाद फॉरगिव करो अपने लिए, ताकि आप अपने जीवन में आगे बढ़ पाओ, आप पीछे ना रहो, आपके अंदर वो चीज़ अटकी ना रहे और बार बार याद ना करते रहे। एक, एक, एक थॉट आता है कि चलना छोड़, बाढ़ में जाए। जब तक आप ये बोलने की हिम्मत नहीं जुटा पाओगे, सब कुछ ये सारा प्रोसेस करने के बाद, तब तक आप आगे नहीं बढ़ पाओगे। मेरे ख्याल में मालूदी ये बात सही भी है,
हाँ, आप सही भी कह रहे हो, क्योंकि वो ब-, उस, उस पर्सन को तो तुमने अपना, अ, उस नहीं, बड़प्पन तो आपने उसको दिखाया है, उसको तो आपने किसी ना किसी रूप में कानून के हवाले जैसे भी करा, वो तो उसको देना ही देना है, लेकिन ये अपने लिए आपने उसको।
बड़प्पन दिखाया है। हम्म। हाँ, वो सब करने के बाद देना ही देना है, वो तो करना ही करना है, अपने खुद के लिए आपने करा। तो मौलवी हमने आज एक बहुत सेंसिटिव टॉपिक में बात करी, होपफुली बहुत लोगों का टैबू टूटा होगा, बहुत घरों में बहुत लोगों के दिमाग से ये चीज़ हटी होगी। इसी तरीके से हम और टॉपिक्स पे बात करते रहेंगे। अगर आपको पसंद आया है तो इसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, उन लोगों तक पहुंचाइए जिनको इस वीडियो की ज़रूरत है। नीचे बाकी सारी इन्फॉर्मेशन नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, हिंदी इंग्लिश में इसको मैंने कन्वर्ट करके दिया हुआ है, आप जाके पढ़ भी सकते हो, डाउनलोड भी कर सकते हो। नेक्स्ट एपिसोड में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू।